Gyan garden के Agri Vid Series में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम भूले बिसरे फलों की श्रेणी में, पौधों की श्रेणी में चर्चा करेंगे करौंदा की। आप में से बहुत सारे लोगों ने इसे देखा भी होगा। कुछ नए पीढ़ी के जो लोग हैं, हो सकता है उन्होंने इसको नहीं देखा है। यह जो है झाड़ी नुमा होता है, जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं, कांटेदार होता है और इसमें जो फल लगते हैं वे फल बहुत ही सुंदर होते हैं, छोटे-छोटे और लगेगा कि जैसे छोटा खजूर के शक्ल का, लेकिन उजला गुलाबी छींटदार। ये पिंक और व्हाइट होता है, छींटदार होता है और यह फल जो है खट्टा मीठा होता है। लेकिन इसकी सबसे बड़ी खूबी है करौंदा की कि यह जो है लगभग दो साल में इतना बड़ा हो जाता है, आपकी ऊंचाई या आपसे डेढ़ गुना तक, कि आपने अगर छोटा सा कोई बाग बगीचा लगाया हो, किचन गार्डनिंग किया हो, ठीक है, उसमें ये बहुत अच्छा फेंस का काम करता है। और कांटेदार होने के कारण इस पे जो है ब्लू बुल यानी नील गाय का भी प्रकोप आपके पौधों पे नहीं होता है, आक्रमण नहीं होता है, उससे वे बच जाते हैं, ठीक है। प्लस थोड़ी सी आमदनी भी इससे आपको एक्स्ट्रा हो जाती है। दरअसल यह जो है, इसे आप जहां भी प्लांटिंग कर रहे हैं वहां आपके मन में स्वाभाविक आता है कि पौधों को कैसे बचाएंगे। लोहे का अगर आप बाड़ लगाते हैं वह भी जो है थोड़ा महंगा पड़ेगा, तो क्यों ना हम जो है इसका कटिंग लाएं। यह कटिंग और बडिंग दोनों से लगता है, ठीक है। और इसका कटिंग ला करके इसको आप लगभग सितंबर में अगर आप लगा देते हैं, अगस्त सितंबर में, ठीक है, थोड़ा घना इसका जो है आप रोपाई कर दें, ठीक है, अपने किचन गार्डन में या फिर आपने जहाँ छोटा मोटा गार्डनिंग किया हो, ठीक है। इससे क्या होगा, यह दो साल में ही एक अच्छा हाइट पकड़ लेगा और इसमें फ्रूटिंग भी दो साल में होने लगता है। लेकिन सबसे बड़ी जो इसकी खूबी है कि यह बहुत ही अच्छा फेंस का काम करता है और सोशल फॉरेस्ट्री में खास करके ये सामाजिक वानिकी में, एग्रो फॉरेस्ट्री में ये बहुत ही अच्छा उसमें सेट करता है। यह जो है यह एपोसाइनेसी परिवार का सदस्य है और इसका वैज्ञानिक नाम carissa karonda है। दरअसल हम जब इसके न्यूट्रिशनल वैल्यू और इसके कुछ मतलब खाने पीने का जो इससे व्यंजन बन सकता है उसके बारे में और इसके मेडिसिनल वैल्यू के बारे में जब पढ़ रहे थे तो हमने कोशिश किया कि कुछ ऑथेंटिक जो है जानकारी संग्रह करके आपसे मैं शेयर करूं।
तो सबसे पहले तो थोड़ा ये बता देना काफ़ी रोचक रहेगा कि यह करौंदा जो है आज की तारीख में यूपी, बिहार, वेस्ट बंगाल, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, ऐसे बहुत सारे राज्यों में इसकी खेती जो है छोटे बड़े पैमाने पे हो रही है। और जो हमारा हिमालय का कुछ पोर्शन है वहाँ भी इसकी खेती जो है हो रही है, ठीक है। इसकी प्लांटिंग हम करते हैं अभी जैसे अगस्त सितंबर में आप इसका प्लांटिंग कर देते हैं तो फिर ये जो है आपको दो साल के बाद इसमें मार्च अप्रैल में लगेगा कि बिल्कुल नींबू के फूल की तरह फूल इसमें आएगा, उसमें सुगंध भी होगा। वह फूल जो है फल में परिणत हो जाएगा, बदल जाएगा और जुलाई से लेकर सितंबर तक बस इतना ही दिन मोटा मोटी ये फल जो है आपको मिलता है। और ये जो है Vitamin C में रिच होता है, ठीक है। इसके अलावा इसमें आयरन भी होता है, मैग्नीशियम भी होता है और मैग्नीशियम होने के कारण यह जो है बहुत इसका मेडिसिनल इम्पोर्टेंस जो है वो बढ़ जाता है। फास्फोरस भी होता है, इसके अलावा विटामिन ए भी होता है और विटामिन टू जिसके कमी से मुंह में छाले वगैरह भी पड़ जाते हैं वह भी जो है इसमें होता है। थोड़ा कैल्शियम भी होता है, ठीक है। यानी कहने का मतलब है इसमें कई प्रकार के विटामिन्स हैं। और इसमें एक बड़ी खूबी की बात यह है कि ट्रिप्टोफेन होता है, जो ट्रिप्टोफेन जो है ये सेरोटोनिन को ट्रिगर करता है और सेरोटोनिन क्या है, ये खुशी का हार्मोन है, ठीक है, उसको ये इंड्यूस करता है। इसलिए जब भी आपको मार्केट में दिखाई पड़े आप आधा किलो एक किलो करौंदा लाएं, उसका जो है चटनी बनाएं, मुरब्बा बनाएं, ठीक है। इसके अलावा सबसे अच्छा तो हमको लगा इसका जैम बनाना और मुरब्बा बनाना भी इसका काफ़ी आसान है और ये हमको लगता है कि पंद्रह बीस मिनट आधा घंटा में आप इसका मुरब्बा जो है खूब बढ़िया तैयार कर लेंगे। और जब आप इसको खाएंगे तो ये Vitamin C की भी कमी आप पूरी कर देगा। एंटीऑक्सीडेंट है बहुत उत्तम क्वालिटी का और यह जो है जो बैड कोलेस्ट्रॉल है उसको काटता है, उसको बढ़ने नहीं देता है, गुड कोलेस्ट्रॉल को ये सपोर्ट करता है। इसकी एक बड़ी अच्छी खूबी है, वो ये है कि ये विषनाशक होता है और कहा गया है कि कहीं बिच्छू दंश वगैरह भी होता है तो शरीर में जब विष वगैरह जब आता है आपके तो उसमें भी यह फ़ायदा करता है। और जैसा कि मैंने कहा कि ये एपोसाइनेसी परिवार का सदस्य है। एपोसाइनेसी परिवार में जैसे कूटज एक पौधा होता है, पेड़ होता है, कूटज का छाल जो है वो डिसेंट्री की बड़ी अच्छी दवा है। यानी इस परिवार में जो है बहुत अच्छे मेडिसिनल क्वालिटी वाले पौधे पाए जाते हैं। यह एपेटाइज़र होता है, ये भूख भी लगाता है, ठीक है। और एक बड़ी मज़ेदार चीज़ कि जिन बीमारियों के लिए खास करके जो हेलमिन्थ्स होते हैं आपके बॉडी में, पेट में जो कीड़े लगते हैं, और उसके लिए जब आप एल्बेंडाजोल वगैरह खाते हैं, वह जो है आपको नहीं खाना पड़ेगा अगर आप सीज़न में थोड़ा सा करौंदा जो है खा लेते हैं। एंटीबैक्टीरियल होता है। और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ आपसे शेयर करना चाहेंगे कि अगर पैर में किसी का थोड़ा वो थोड़ा फट जाता है स्किन जो है पैर का, एड़ी का खास करके, तो इसका पेस्ट जब आप लगाएंगे तो ये उसको हील करता है। यह जो है, और ये ऐसा नहीं कि बिल्कुल सुनी सुनाई बात है, बहुत सारे ऐसे एस्टीम्ड न्यूज़ चैनल्स हैं, जो वेबसाइट्स हैं, कुछ अच्छे जो है इंफॉर्मेटिव वैसे चैनल्स हैं, लेकिन जो भी हैं ऑथेंटिक, उनसे जो है हमने ये जानकारी संग्रह करने का कोशिश आपसे संग्रह करके शेयर करने का कोशिश आपसे किया है। तो जो फॉक मेडिसिन है, जो हमारा पारंपरिक जो है कुछ मेडिसिन होता था आयुर्वेद वगैरह का, जहाँ हर्बल मेडिसिन के रूप में जो है ये काफ़ी अच्छा है। प्लस इसका जो है कुलिनरी वैल्यू भी जैसा कि बताया, इस ये ज़्यादा नहीं दिखता है, दो तीन माह तक आपको दिखेगा। इसको आप लाएं और इसका आप प्रयोग जो है करें। कभी-कभी आप देखते होंगे कि चेरी जो बिक रहा है मार्केट में, तो करौंदा को भी कुछ लोग जो है बीच से वो कटा हुआ हाफ हाफ किया हुआ करौंदा, उसको डाई करके उस, उसमें चाशनी पूरा मिला करके और उसको भी लोग जो है ना वो डुप्लीकेट चेरी बना करके बेचते हैं। तो चेरी जो होता है वो एक अलग चीज़ है, करौंदा अलग चीज़ है। और इसकी बहुत अच्छी क्वालिटी की इसका बूसी होना, कांटेदार होना, ठीक है, बहुत अच्छा ये फेंस का काम करता है, प्लस आपको आमदनी में भी सपोर्ट करता है। तो अभी जो चर्चा चल रही है एग्रो फॉरेस्ट्री में, खास करके बारिश की कमी वगैरह भी देखी जाती है, क्या लगाया जाए, तो ये छोटे और सीमांत किसानों के लिए, शौकीन लोगों के लिए, किचन गार्डन करने वालों के लिए ये बहुत ही अच्छा, और छोटे-मोटे पैमाने पे अगर आपने कुछ बाग बगीचा लगाया है उसकी सुरक्षा के लिए यह एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है आपके पास। और इसका स्क्वैश, मुरब्बा वगैरह सब कुछ बनता है। आशा है कि करौंदा के बारे में ये जानकारी आपको बहुत अच्छी लगी होगी। हम जो यह चित्र आपको दिखा रहे थे यहाँ पर अलॉन्ग साइड, दरअसल यह चित्र जो है I C R R C R जो है हमारा पटना में आई सी आर का जो कैंपस है, उसको घूमने के क्रम में हमने देखा कि उनका जो इंटीग्रेटेड फार्मिंग सिस्टम का मॉडल है, उसके बगल में एक प्लॉट को उन्होंने बहुत अच्छा से करौंदा से भी जो है घेरा हुआ है। तो आशा है कि ये आपके, आपको ये जानकारी Gyan Garden की अच्छी लगी होगी और काइंडली आप इसे अपने दोस्तों में शेयर करेंगे और प्लीज़ अपना फीडबैक भी देंगे और Gyan Garden को सब्सक्राइब भी कर देंगे।